नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, एप्पल ने iOS 16.2 Stable version को आम लोगों के लिए रिलीज़ कर दिया है। इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए iOS 16.2 में मेजर चेंजेस के बारे में जानकारी देने वाला हूं। मेरा नाम है दीपेश कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं Techno Ikshvaku चैनल। दोस्तों, एप्पल ने iOS 16.2 के साथ iPad OS 16.2, watch OS 9.2, Mac OS 13.1, TV OS 16.2, HomePod OS 16.2 को भी रिलीज़ कर दिया है। अगर आप iPad OS 16.2 के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, एक वीडियो बना दूंगा। आइए अब देखते हैं इस अपडेट में हमें क्या देखने को मिलता है। पहला चेंज देखने को मिलता है, आपके डिवाइसेस में 5G नेटवर्क देखने को मिल जाएगा। iPhone 12 या उसके बाद के मॉडल में 5G सर्विसेज आपके एरिया में है तो यूज कर सकेंगे। तो इसको देखने के लिए सबसे पहले हम लोग सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद मोबाइल एंड डेटा में जाएंगे, उसके बाद मोबाइल डेटा ऑप्शन में जाएंगे। उसके बाद अब डेटा ऑप्शन में जाते हैं तो देखते हैं कि 5G ऑन, 5G ऑटो का ऑप्शन आ चुका है। हमारे देश में अब 5G iPhone पर यूज कर सकते हैं। इसके लिए आप 5G ऑटो पर रखें तो ये ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आपको जब आप 5G ऑटो ऑप्शन सेलेक्ट कीजिएगा तो इसमें आपकी बैटरी बहुत अधिक चलेगी, बैटरी कम खर्च होगी। इसलिए मेरा सजेशन यही है कि 5G ऑन रखने की बजाय आप 5G ऑटो पर रखें। iOS 16.1.2 में इस अपडेट में 5G का ऑप्शन नहीं था। अब जैसा कि देख रहे हैं कि iOS 16.2 में 5G का ऑप्शन आ गया है, तो ये बहुत बड़ी बात है और ये बहुत बड़ा अपडेट है एप्पल की तरफ से। दोस्तों, दूसरा परिवर्तन न्यू ऐप Freeform के रूप में देखने को मिलता है। इसमें आपको एक अनलिमिटेड कैनवास देखने को मिलता है। इसमें आप स्केचिंग, नोट्स, वर्क और बहुत सारे फीचर्स दिया गया है जो कि आप यूज कर सकते हैं। इस ऐप के बारे में पूरा डिटेल्स के लिए एक अलग वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं इसके बारे में पूरा चर्चा करूंगा। बस इतना जान लीजिए कि ये बहुत अच्छा चीज़ है। आप एक फ्रेंड्स के साथ कोलैबोरेट करके आप एक अनलिमिटेड कैनवास दिया गया है तो आप यूज कर सकते हैं, बहुत मज़े कर सकते हैं, बहुत काम की चीज़ें हैं जो कि नेक्स्ट वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों, अब नेक्स्ट फीचर की बात करें तो Lock screen Customisation में दिया गया है। जब हम अपने फ़ोन के Lock screen वाले कस्टमाइजेशन में जाते हैं तो iOS 16.2 में अब हमें दो विजिट भी देखने को मिलते हैं। ये है मेडिकेशंस, ये ऑप्शन है मेडिकेशंस, और एक ऑप्शन आ गया है आपका स्लीप का ऑप्शन। जब हम अपने Lock screen Customisation में जाते हैं और थोड़ा नीचे जाते हैं तो अब हमें ऑप्शन देखने को मिलता है स्लीप का भी। स्लीप वाले ऑप्शन iOS 16.1.2 में देखने को नहीं मिलता था। जब हम इस विजिट को चूज करते हैं तो हम डिफरेंट तरीके से देख सकते हैं। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि 16.2 में हेल्थ ऑप्शन भी दिया गया है, जबकि iOS 16.1.2 में नहीं था। जब हम इस ऑप्शन के ऊपर में टच करते हैं तो इसके अंदर का सारा खेल देख सकते हैं। अगर हम स्टॉक विजिट में जाते हैं तो सिंबल विथ चार्ट, जो कि 16.1.2 में नहीं मिलता था। iOS 16.2 में एप्पल म्यूजिक में एक नई फीचर्स आई है, वो है Apple Music Sing, जिसमें हम किसी भी गाने के साथ उसके लिरिक को देखकर गा सकते हैं। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप किसी भी गाने के वोकल्स को कम करके आप लिरिक को देख करके गा सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट फीचर की बात करें तो iPhone 14 pro सीरीज के और 14 सीरीज़ के लिए Always on Display में iOS 16.12 में सिर्फ डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर जाकर Always on Display इनेबल कर सकते थे। अब इसको ऑन या ऑफ भी कर सकते हैं। नए ऑप्शंस देखने को भी मिलता है, वो है शो वॉलपेपर और शो नोटिफिकेशन। तो आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं, आपकी मर्जी है जैसा यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो iOS 16.2 में अब लाइव एक्टिविटीज़ को इनेबल कर दिया गया है। आप अपने फ़ोन के सेटिंग में जाते हैं, उसके बाद टीवी सेटिंग में जाइए। टीवी वाले ऑप्शन में जाने के बाद लाइव एक्टिविटीज़ ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस ऑप्शन में अंदर जाने के बाद आप इसको अलाउ लाइव एक्टिविटीज़ कर सकते हैं और मोर फ्रीक्वेंट अपडेट इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा चेंज दिया गया है। दोस्तों अगला बहुत ही अच्छा चेंज है, वो है एयर ड्रॉप फीचर्स में। जब हम अपने आईफोन के कंट्रोल सेंटर में जाते हैं, फिर एयर ड्रॉप वाले ऑप्शन में जाते हैं तो एक नई फीचर्स आ गई है, एवरी वन फॉर टेन मिनट्स। जैसा कि आप देख रहे हैं, एवरी वन फॉर टेन मिनट्स एक नया ऑप्शन आ गया है जो कि 16.1.2 वाले में नहीं था। ये एक बहुत ही अच्छा अपडेट है और ये इसकी ज़रूरत सबको होती थी और बार बार जा कर के इसको ऑन ऑफ करना पड़ता था। अब स्वतः ही 10 मिनट के बाद बंद हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट चेंजेस में की बात करें तो आईक्लाउड में Advance Data Protection देखने को मिलती है, जो कि आप यहाँ से जा कर के इसको आप आईक्लाउड में जाने के बाद आप स्क्रॉल करके आप देखिए तो यहाँ से Advance Data Protection में आप जा कर के, ये हालांकि अभी इंडिया के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया है, तो उम्मीद करते हैं कि बहुत ही जल्दी हमारे देश में भी ये लागू कर दे एप्पल, इसको हमारे देश के लिए भी लेकर के आए। दोस्तों नेक्स्ट चेंज है सफारी ऐप में। सफारी ऐप में जाने के बाद हम देखते हैं आईपी एड्रेस को हाइड कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट चेंज की बात करें तो वो है सफारी ऐप में। यदि हम सफारी ऐप में किसी वेबसाइट को खोलते हैं तो उसमें हम अब आईपी एड्रेस को हाइड कर सकते हैं। किसी भी पेज को ओपन करने के बाद, किसी भी पेज को ओपन करने के बाद इस ए ए वाले ऑप्शन को टच करने के बाद आपको आईपी एड्रेस शो देखने को मिल जाता है ऑप्शन, जो कि 16.2 में देखने को मिलता है और 16.1.2 में ऐसा ऑप्शन नहीं था। दोस्तों नया चेंज आया है, वो है Accessibility ऑप्शन में। दोस्तों इस ऑप्शन में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कंट्रोल नियर बाय डिवाइसेस। इसमें इसके आइकन्स को चेंज कर दिया है। iOS 16.1.2 में अलग देखने को मिलता था, जबकि इसमें आप देख सकते हैं कि इसका आइकन जो है थोड़ा अलग कर दिया गया है। तो दोस्तों इसके अलावा अगर नीचे Seri Setting में जाते हैं तो आपको स्पोकन रिस्पॉन्सेज में तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, जो कि 16.1.2 में दो ही ऑप्शन दिखाई देता था। दोस्तों नेक्स्ट चेंजेज आया है वो है वेदर ऐप में। अब कुछ शहरों में न्यूज़ आर्टिकल भी दिखाई देने को मिलेगा। दोस्तों अगला फीचर आया है वो है Shortcut App में। Shortcut App में आप न्यू शॉर्टकट्स वाले ऑप्शन में बैटरी लेवल सर्च करने पर अब आपको ऑप्शन गेट बैटरी स्टेटस दिखाई देगा, जबकि iOS 16.1 में गेट बैटरी लेवल का ऑप्शन देखने को मिलता था कि जैसा कि आप देख रहे हैं कि न्यू शॉर्टकट में जाने के बाद यहाँ से अगर हम सर्च कर रहे हैं तो बैटरी देखिए गेट बैटरी स्टेटस आ गया, जबकि iOS 16.1.2 में गेट बैटरी लेवल रहता था, जो कि आप इस पर अगर आई वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो आपको देखिए इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो ये बहुत बड़ा चेंज आया है। अगला चेंजेस जो आया है वो है शेयर प्ले में। शेयर प्ले का सपोर्ट गेम सेंटर में अब देखने को मिलने लगा है iOS 16.2 में। ये शेयर प्ले का एक बड़ा अपडेट है, मेजर अपडेट है। नेक्स्ट चेंज देखने को मिलता है Home App में। Home App को 16.2 के आर्किटेक्चर में चेंज कर दिया गया है, जो कि बहुत ही अच्छा है। दोस्तों अब अगला चेंजेज आया है वो है imessage में। imessage में भी कुछ चेंज देखने को मिल गया है। अब हम फोटो को कॉन्टैक्ट पेज में सर्च कर सकते हैं, जैसे कि डॉक्स और टेक्स्ट को इमेज के रूप में सर्च कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा चेंज हो गया है और बहुत ही ईजी कर दिया है, ईजी टू यूज कर दिया है। दोस्तों अब अगला चेंज की बात करें तो iOS 16.2 में iPhone 14 सीरीज में क्रैश डिटेक्शन फीचर्स को थोड़ा और इन्हेंस कर दिया गया है। Finally emergency SOS via satellite भी फीचर्स देखने को मिलता है, लेकिन यूएसए और कनाडा में ये ऑप्शन अभी देखने को मिलता है, अभी इधर देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों ये थी iOS 16.2 Stable version की कहानी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और जो भी लोगों को ये जानकारी मिलनी चाहिए जिनको ज़रूरत है उनके साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों अगर आप ऐसे ही एप्पल प्रोडक्ट से रिलेटेड टेक्निकल फैक्ट और नॉलेज चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।